गई संराइजर सेद्राबाद और रॉयल चेलेंजर्स बैंगलोर के बीच इस आई पिल का जो फॉर्टी वंथ मैच खेला जाएगा मतलब गई एस रह वर्सेस आर सीबी के बीच जो आज का मैच होने वाला है उसके बारे में अपने इस वीडियो में डिटेर्ड इसमें अपनी टेबल पर सबसे लाश्ट पोजिशन पर वही अगर मैं ऐसा रैच की बात करूं तो इनकी खेलने का तरीका इस आई पेल में पूरी तरीके से बदल चुका है और वो गई जादातर मैचों में 200 प्लस नहीं 250 प्लस का स्कोर करती तो आप गई सबसे बड़ा प इसमत करिएगा और ट्रैविस एड को तो आप कप्तान वाइस कप्तान भी बना के चल सकते हैं और जिन भी भाईयों ने मेरा लाश्ट वीडियो देखा था उन सबी भाईयों ने काफी अच्छे विनिंग की अब गई सबसे बड़ा प्रश्ट उठता है कि आज के मैच में कौन सा प्लेयर है जो आपको ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग जिताके दे सकता है वह मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा साथ मैं आपको बताऊंगा गईज ये वाला जो मैच खिला जाएगा ना वह मैच किला जाएगा संडाइजर्स हैडराबाद के होम ग्राउंड और यहाँ पर guys हैDERाबाद का जो स्कोर रहता है वो काफी ज़ादा हाई रहता है औप अब क्या आज का मैच भी guys High Scoring होगा या फिर लो इस्कोरिंग होगा उसके बारे में बात करेंगे साथ में अपन t Tamil देखेंगे जब SRH vs RCB के बीच मैच होता है तब कौन-कौन से ऐसे प्लेयर है जो पर्फॉमेंस देते हैं और इसके अलावा इस मैदान पे गईस कौन सा ऐसा प्लेयर है जिसका रिकॉर्ड काफी अच्छा है उसके बारे में भी बात करें साथ में आपको बड़ा कंफीजन हो रहा होगा आज के मैच में कप्तान और वाइस कप्तान का सेलेक्शन करने में क्योंकि अगर पिक की बात करें तो फाप दूप्लिस भी है अगर उदर देखे तो ट्रैविस हैड अभी शेक शर्मा हैंदिच क्रासन तो भाई किसको कप्तान वाइस कप्तान आज के मैच में बनाए वो भी गईद मैं आपको इस वीडियो में बताने वालों तो गईद आपको पता ही है मेरा ये वीडियो जो होता है वो कंप्लेट इन्फोर्मेशन के साथ होता है जिसमें आपको प्लेइंग 11 भी बताई जाती है प्लेयर स्टैट्स प्लेयर बैटल जिससे आप ये पता कर सकते हैं कि आज के मैच में कौन सा बॉलर दैट में और कौन सा बॉलर पावर प्ले में बॉलिंग कराएगा ये सारी चीज़े अगर आपको कहीं मिल सकती है ना तो शौर एक्सपर्ट सपोर्ट यूट्यूब चैनल पर मिल सकती है फि गाइज मैं आप से रिक्वेस्ट करूंगा नीचे सब्सक्राइब का बटन है उसको दबा दीजिए और बैल आइकन की घंटी दबा के ओल प्रेस कर दीजिए ताकि आपको जब भी मैं वीडियो अप्लोड करूं या जब भी लाइव स्ट्रिमिंग करूं हर मैच की तो आप आपके पार नौटिफिकेशन आये और आप क्वालेटी वीडियो के साथ या क्वालेटी लाइव स्ट्रिमिंग के साथ जोड़ जाए और इस वाले वीडियो में भी आप लोगों के लिए फ्री गीववे और गीववे का रूल भाई बहुत सिंपल है आपको वीडियो पे लाइक करना है आपको कमेंट करना है चैनल सब्सक्राइब करना है और पूरा वीडियो लास्ट तक देखना है अगर आप यह काम कर जाते हैं तो आप हजार रुपए विन कर सकते हैं टोटल पाच लोग और आपको एक चीज और बता दूँ आज के मैच में आप 10 ग्राम गो और इस वाले मैच में अपन कर जाएंगे बस कम्प्लीट वीडियो देखोगे तब ही यह पॉसिबल हो पाए तो ऐसा रेच वर्सीज आर सीबी इंडियन प्रीमेर लीग दो हजार चोईस का 41 मैच यह खेला जाएगा गई राजीव गांदी इंटरनेश्टल स्टेडियम हाइव स्कोरिंग रण के लिए जाना जाता है यहाँ पर जो वाले ग्राउंड पर पडूकर तोटल सैवन्य Emma é जिसमें से जिस टीम ने पहले बैटिंग किये उसने 33 जिसने सैकेंड बैटिंग किये उसने 49 और एवरेज स्कूर पर एक बार फोकस करिएगा 196 बट गाइज इस ग्राउंड पर एक कहानी में ट्यूस्ट भी है आपको बता दूराजिव गांदी इंटरनेशनल स्टेडियम में चार पांच पिछ है दो तीन पिछ तो हाइली बैटिंग सपोर्टिव है पर एक दो पिछ ऐसी भी है जिस पर इस्पीनर्स बहुत ज्यादा इफेक्टिव हो जाते है और वो पिछ भी काफी स्लो होती है अब आज का मैच कौन से पिछ पे होगा गाई यह तो मैं आपको ला प्रेज वर्सेज आर सीबी की आज के मैच की आपको टीम प्रेडिक्शन भी दूंगा और एक काम गाई और कर लेना केवल एक मिनिट का आपका टाइम लगेगा करना क्या है गाई मेरा टेलीग्राम चैनल है शौर एक्सपर्ट सपोर्ट टेलीग्राम चैनल मेरा ओफिशल चैनल है यहां पर गईद मैं हर मैच की टॉस के बाद बिल्कुल फ्री टीम देता हूं और मैं खुद बना के देता हूं जिससे आप लोगों को एक बैस टीम मिल पाती है कप्तान वाइस कप्तान के सेलेक्शन के साथ तो आप उसको गईस पका से जॉइन कर लेना जॉइन कर करना है वो सीधा आपको टेलिग्राम पे ले जाएगा पका से जॉइन कर लेना फ्री में जॉइन होता है इसको चार नहीं है तो पका जॉइन कर ले अब देखे गई इस वाले वेन्यू पर जो अभी रिस्टेंट्ली मैचेस खेले गया है इस इंडियन प्रीमेड लीग दो बट यह सबसे बड़ा था 277 बनाए ऐसा रह ने मुंबई 246 बना पाया और इस वाले मैच पे फास्ट बॉलर्स को 6 विकेट मिले स्पिनर्स को 2 विकेट मिले और हैडराबाद ने यह वाला मैच इजिली 31 रन से विन कर लिया इसके बाद इसी वेन्यू पर 5 अप्रेल को 66 बना गया और इस वाले मैच पे पेसर्स को 5 और स्पिनर्स को 4 विकेट मिले तो गई यह चीज में आपको हमेशा बताऊंगा कि जहां पर स्पिनर्स इफेक्टिव हो जाते ना वहाँ स्कोर काफी कम बनता है यह हमेशा आप देख ले ना कभी भी किसी भी मैदाद पर इसक की अप्रम के पेशल्स वाले मैच में 4 और स्पिनर्स को 3 विकेट मिलें तो जो आपको आज के मैच का टीम कॉम्बीनेशन उसमें क्या करना है ध्यान रखना एक तो मैक्सिमम बैटर्स लेके चलना अब बैट्समैन में देखिए हो सकता है मक्राम हो क्लासन हो विराट कुली फाफ वो किसको पिक करना है वो तो मैं आपको आगे वीडियो में बताई दूँगा दूसरी चीज़ अग जब आप बॉलिंग सेले जैसे लाश्ट मैच में मैंने बोल दिया था इस्टॉनियस को आप रख सकते हो अच्छा करके दे सकता है क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करता है तो आपने देखा वो कितना स्कोर कराके गया इसलिए मैं कहते हो हमेशा कंप्लेट वीडियो देखा करो अब पॉइंट आता है सन्राइजर्स हैद्राबाद और रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर की आज के मैच में क्या प्लेइंग 11 होने वाली है सबसे इंपोर्टन चीज आती है कि आर से भी क्या कोई बदलाब करेगा क्योंकि यह हर मैच में कुछ ना कुछ ना कुछ चेंज कर रहा है तो सबसे पहले SRH की 11 देखते हैं ट्रैविस एड के साथ अभी शेक शर्मा गईज आपको ओपन करते हुए दिखेंगे नंबर तीन पर आएंगे मकराम एड़न फिर आएंगे हैंदिच क्लासन फिर नितिश रेडी शाबाज एमत फिर अब्दुल सामत पैट कमिंस वाशिंग्टन अब SRH देखें और टीम काफी बैलांस पोजिशन में लग रही है तो मुझे तो नहीं लगता है इस टीम में तो कोई चेंज होने वाला है यह अपनी सेम 11 ही उतारेगा आज के मैच भी RCB की तरफ से विराट कुली के साथ फाब्दू प्लेस आएंगे ओपन करने इसके बाद आएंगे विल जैक्स, रजर पार्टीदार, कैमरॉन ग्रीन, फिर एस प्रभू देशाई, महीपार, लोम रोड, दिनेश कार्तिक, करंट, शर्मा, मोहमत, सिराज, फर्ग्यूसन, य अगर आप लास्ट मैच को देखोगे न, RCB का, वो मैच RCB हारा जरूर था, बट फाइट अच्छी हुई थी, काफी अच्छी फाइट हुई थी, तो मुझे लग रहा है, कैमरॉन ग्रीन ने लास्ट मैच वे विकेट भी निकाला था, तो कही ना कही ये भी आज के मैच में कंडिशन के आएगा इस वीडियो पर लाइक होना जरूरी है और चैनल सब्सक्राइब होना जोड जरूरी है, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन के घंटी दबा के और प्रैस नहीं करता तो आपका आंसर सही होकर भी आपको प्राइस नहीं मिलेगा, य यह offer गई माई 11 circle app आज के match में आपको दे रहा है, जो कि SRH vs RCB का match है, अब यह offer आपको कैसे मिलेगा, उसके लिए मुझे ध्यान से सुनिए, गई सबसे पहले आपको क्या करना है, माई 11 circle app को डाउनलोड करना है, डाउनलोड कैसे होगा, इसी वीडियो के description में, comment section में आपक अगर आप माई 11 circle app को आप पहली बार डाउनलोड कर रहे हो, पहली बार अजिश्टर कर रहे हो, तो यह आप लोगों के लिए ही offer है, उसके बाद गई एक गंटे के अंदर अंदर आपको माई 11 circle app पे जाना है, वहां पे आपको एक मेगा contest दिखेगा, केवल यह मेरे ही users को दिखेगा, मेरे ही subscriber को दिखेगा, जो मेरे link से जाके डाउनलोड कर रहा है, otherwise आप other link से जा रहे हो, तो वहां offer नहीं है, यह केवर my link से ही दिखेगा, तो एक रुपे का guys आपको contest दिखेगा, जिसमें किवल आपको एक रुपे जोई देना है, और आपको first price पे मिलेगा 10 gram gold तो guys इस वाले IPL में आप double दिवाली बना सकते हो, एक दिवाली गई, एक दिवाली आप जहाँ पर आप जीत सकते हो, तो धन तेरस को offer है, जबरदस्त, धन तेरस अभी तो नहीं है guys, पर धन तेरस आप मना सकते हो, यह gold विन कर करें, तो जाइए एक रुपे में guys केवल एकसपर 23, एकसपर 23, एकसपर 23 कोड डालने से क्या होगा, आपको 20% एक्स्ट्रा कैश मिल जाएगा, फर्स्ट इपोजिट पर, मादला आपने 200 का डिपोजिट किया, तो 240, 500 पर 600, 1000 पर 1200, तो डिपोजिट के टाइम पर एकसपर 23 कोड आपको जरूर योज करना है, और फर् सबसे पहले मैं विकेट कीपर सेक्शन में चलता हूं, विकेट कीपर सेक्शन में संराइजर सेद्राबाद की तरफ से दिखेंगे, हैंडिच क्लासन, नमबर चार पोजिशन पर यह खेलता है, और आर सी बी के अगेंस खेलना भाई यह बहुत ज्यादा पसंद करता है, आर सी बी के अगेंस इसने दो मैच खेले, 136 रन बना है, और आज का मैदान, आज का जिस मैदान पर मैच हो रहा है ना, राजिव से दिनेश कार्थिक की, यह गाईज इस IPL में बहुत ही अच्छा पर्फरमेंस दे रहा है, और कंसिस्टेंस इसे दे रहा है, लास्ट तीन मैचों में 25-83 तरेपंद, और आप देखें एवरेज इसका, SRH के अगेंस, चोईस का एवरेज है, 23 मैच 412, तो गाईज मेरे अको से आपको दो प्लेयर पिक करके चलने पड़ेंगे, पहला दिनेश कार्थिक, डैफिनेटली रखना है, और दूसरा क्लास अंग, यह दोनों आपको स्टंपिंग कैचिंग के भी पॉइंट देंगे, और अगर रनों की बात करो, फॉर्म की बात करो, तो कही ना कही दोनों क पाफी बैटर फॉर्म में भी चल रहे हैं, तो डैफिनेटली रख सकती हूँ, तो यहां पर गाईद मैंने दो प्लेयर रख चुका हूँ, बाकी नौ प्लेयर कौन होने वाले हैं, और बालिंग में से आज के मैच में एक ट्योष्ट है, वो दिहान से देख लेना, क्या ट् सबसे पहले ट्रैविस एड ओपन करेगा, वर्ड कप में गयी जो दर दिया ता वह अभी तक कंटिनु चल रहा है, और इस मैदान पर तीन मैच खेले, 123 रन भी बना चुका है, और इस आईपल में भाई बहुत ऑलग अन्दाज में लग रहा है, यह स्टार्टिंग और में कि रोता है 89-121 अभी शेक शर्मा ओपन करेगा भाई प्रिवियस सीजन अगर आप इसका देखोगे ना 20 की एवरेश सरन मनाए तो इसने खाली प्रिवियस सीजन में पर्ट ट्रैविस हैड को देखकर ये भी चेंज हो चुका है और बहुत ही अलग अंदाज में खेल रहा है लास्ट मैच में 46-34-16 श्ट्राइक रेट आप देखोगे तो एप्रोक्स 200 प्लस का तो भाई ये दोनों प्लेयर तो गाईस डेफिनेटली टीम में रख लेना वहीं क्योंकि रिस्क नहीं ले सकते क्योंकि हो सकता ही आउट हो जाए ऐसा निये आउट नहीं हो सकते जल्दी अगर ये परफॉर्म कर गए तो फिर रुकते नहीं है और अब्दुल सामत ये भी गाईस काफी अच्छा कर रहा है जब भी मौका मिल रहा है उसने प्रिवियस सीजन में बहुत अच्छा किया था अभी शेक शर्मा से भी बैटर किया था 42 का एवरेस था इसका प्रिवियस सीजन में और इस सीजन में भी जब भी मौका मिल रहा है रन बना रहा है 13-37-25 और इस मैदान पर चार मैच 99-25 का एवरेंग तो इनकी नितिश रेडी तक बैटर है कौफी अच्छी बैटिंग लाइन अप है तो यहां पर आपको क्या करना है ट्रैविस हैड और अभी शेक सकते हैं कि हो सकता है आज के मैच में जल्दी आउट हो जाए तो मिडिल ओडर में आप सामद रन बना के दे सकता है तूस अकॉर्डिंग भी आप एक टीम बनाना जीयल में महापे आप अब्दुल सामद को डैफिनेटली लेके आ सकते हैं इसके बाद रोयल चैलेंजर्जर की बैटिंग सेक्शन की बात करें कितना जबर्दस अपना पेडिक्शन जा रहा है जैसे जैपूर वाले मैच मैंने का ता रोई शर्मा फेड होगा लखनाव चेन नहीं का जो मैस ता उसमें मैंने बुला डीकॉक फेड होगा दोनो फ्लॉप होगा इसके कहता हूं लाइव मैदान पर 43 का एवरेज है एसारेज के अगेंस 36 का एवरेज है और लास्टीन मैचों में 18-42 फाफडू प्लेस जो की ओपन करने वाला है यह भी गाईज अब फॉर्म में आ चुका है और इनका कप्तान है एसारेज के अगेंस 45 का एवरेज इस मैदान पर 39 का लास्टीन मैचों में दो हाफ सेंचुरी है 61-62 रजर पार्टीदार नंबर चार पे कहलेगा और यह भी गाईस काफी अच्छा करके दे रहा है लास्टीन मैचों में बावन पचास और आप देखें दो मैच 57 रन ऐसारेज के अगेंस तो तीन मैच में केवल 59 रन मनाया बीस के जो काफी अच्छा है विराट कोली और रजर पार्टी तीनों को आप डैफिनेटली रखने ना तीनों मेरे काफी ज्यादा बैटर लग रहे हैं आज के मैच के लिए तो आज के मैच में बैटर्स थोड़ा अपन ज्यादा लेके चलेंगे क्योंकि पिछ थोड़ा ऐसा लग और आर्सीबी के अगें तीन मैच 59 और लास्ट तीन मैचों में थूड़ा सा फॉर्म है ना डग मगाया पर मकराम भी इस मैदान पर काफी अच्छा करता है जब यह अपने घर पे खेलता है इनका गरी मानिए आप यह और अच्छा करता है शाबाज लास्ट मैच में 59 उससे पहले 14 इस मैदान पर तीन मैच 18 और साथ में तीन विकेट जब आर्सीबी से खेलता था शाबाज तब यह भी फ्लॉप था बड़ एसा रेच के पास आते यह भी पता नहीं क्या हो गया है के नितिश रैडी यह गाईज एक नया उभरता हुआ ऑल राउंडर बंदा है जो क मैचों में किवल तीन ही विकेट मिले और शत्ते सन मनें तो यहां पर आपको क्या करना है देखिए मेरे अकॉर्डिंग दो बैटर पिक है एक तो मकराम है और एक शाबाज और एक नितिश यह तीन को मैंने आज के मैच के लिए आप लोगों को लोगों को दो टीम मनाई है जो मैं हमेशा बना तो एक सेफ एक रिस्की तो दोनों को कैसे यूटिलाइस करना है तीनों को वो मैं अभी आपको आगे बता दूंगा बाकि तीनों काफी बैटर है मकराम शाबाज और नितिश यहां पर गाईद अगर आर सीबी के बात करें तो दो अल्राउंडर है ग्री यह का सेलेक्शन करने में बड़ी दिक्कत आने वाली है क्योंकि अच्छे बैटर अच्छे बैटर अच्छे बालिंग जरूर दोनों का थीक ठाक है तो ग्रेन और विल जैक्स दोनों का बैक अप दे रहे अब गया बात आती है आज के मैच पर बालर कि संद्राइजर सेद् अचसराइध उस बैशिस पर करेंगी सबसे पहला नाम आता है प्ट कमिंस का फास्ट बोलर है इस मैदान पर पांच मैच चार विकेट आरचे बींगें साथ मैच आठाटवरे पाफ एसस मैच प्रकुमार विकट निका ले इक मैदान पर 8 में 8 और RCB के अगेंस 8 में 9 और मयंक बरकांडे गई इंप्रेसिव है इंपक्फुल है लास दो मैचों में अब तक 4 विकेट इसको मिल चुके है इस मैदान पर यह बहुत अच्छा कटा है 8 मैं 10 विकेट और सामने वाली टीम के अगेंस 3 मैंस 3 विकेट तो आज के जो सबसे बढ़िया पिक है वो है नटराजन, मायक, मरकांडे और पैटकम्स यह तीन काफी बैटर है SRH की तरफ से जो कंसिस्टेंसी से कही ना कही अच्छा करके दे रहे है और राड सी भी के अगर मैं बालिंग की बात करूँ तो महमत सिराज विकेट जरूर ले दाता है बट बहुत रन उटा के देता है और इस मैदान पर 6 मैच आट विकेट है SRH के अगें 10 मैं 9 विकेट यस डियाल जिसको लाश्ट मैच पे 2 विकेट मिले ठीक ठाक बालिंग करा है और यह हर मैच में एक आध विकेट तो निकाली लेता है सबसे बड़ा पॉइंट आता है कि SRH के आज के मैच में सबस्ट्यूट प्लियर कौन कौन हो सकते हैं इसमें उम्रान मलिक है अनमोल प्रीच सिंग है आकास सिंग है और ग्लैन फिलिप्स है मुझे नहीं लगता है SRH की तरफ से कोई बदलाव आपको देखने को मिलेगा अच्छा कर दिया सबस्ट्यूट कोई जूड़ सकता है ग्लैन फिलिप्स या उम्रान मलिक में से अगर जूड़ता है तो भी मत रखना कोई खास रिकॉर्ड नहीं है और फिलिप्स तो इस मैच में मैं बोलो आपको विराट कोली और फाब्डो प्लिस को आप ड्रॉप कर दो तो आप बोलोगे भाई क्या बोल रहा है पर मैं आपको बोलू ग्रैंड लीग में आप ड्रॉप कर सकते हैं अगर आप 10 टीम मनाने जा रहे हो तो फिर आप जरूर सुनोगे कि भाई पतालिस भॉलो पे दो राउट कर चुक है है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं भुवनेश्वर कुमार और यहां पर आप देख सकतेैं पेडियों में थाओ मैंच पे बैटेवे प्लेयर्स को मौका मिलेगा सम्मावना ना के बराबर है आप देखें मैंक अगरवाल है टावल ट्रिपार्टी है पर तीम इतना अच्छा कर दिया इतना कॉंबिनेशन के साथ है तो मुझे नहीं लगता है यहां पे कोई सकते हैं कि मुझे नहीं लगता कोई और यहां पे भी कोई चेंज आज के मैच में लग रहा है और सी भी सेम टीम के साथ जाने वाला है कि अब गई के सबसे बड़ा पॉइंट आता है कि मैंने आपको बॉलर्स बता दिया ऑल डाउंडर्स बता दी ठीक है बॉलर्स बता दी अब इनमें से अपन फाइनली अपनी टीम में किसको लेकर आए तो यह डिसेजन होता है कि कौन सा बॉलर्स दैट में आगा कौन सा पावर प्ले में उसके बेस पे गईज मैं डिसाइड करता हूं अगर मैं आर सी भी ऐसारेज के लास्ट मैच को ही पॉइ बुमनेश्वर कुमार और नट्राजन इन्होंने अपने कंप्लीट ओवर्स करें थे पूरे चार्चा रिमेनिंग ओवर करा है वाशिंग्टन सुंदर ने मयंग मरकांडे ने शाबाज एमद नितिश रैडी ने और जो 15-20 ओवर का जो थाना टाइम प्रेम इसमें करा है इ दूसरा नितिश रैडी यह आपको बैटिंग करके दे रहा है घर तरफ से पॉइंट स्कोर कराके देता है तो नितिश रैडी काफी अच्छा पिक है दूसरा तीसरे पिकमेगा इसा आप या तो शाबाज के साथ जाए या पैट कम इसके साथ जाएए अब मुझे ऐसा लग बाकि मैंक मरकांडे को भी आप रख सकते हो क्योंकि यह भी कंसिस्टेंस से दो विकेट निकाला है दो मैचों में और इस पिनर तो अगर इस पिछ पे थोड़ा बहुत भी टन हुआ तो मैंक मरकांडे भी बैटर है तो गईज मैं आपको शाम को जब लाइब आउंगा पांच बॉलर है पांच उने कंप्लीट ओवर्स करा है बैट में कराई यस्ट याल ने फर्ग्यूसन ने सिराज अब अगर आप इस टीम में देखोगे तो ग्रीन को रखने का फायदा है क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों का बैक अप दे रहा है इसके अलावा दूसरा बॉलर है वह भी मैं आपको बताने वाला हूं बट उससे पहले आपको एक चीज़ बता दू माइवन सरकी लैप पे आपके पास बहुत अच्छा ओफर है आज के मैच में दस ग्राम गोल जीतने का जो की फर्स प्राइज है और वह भी किवल एक रुपए लगाना है आपको एक तो डिस्किरिप्ष्टन में कमेंट में जो लिंक दिख रहा है उस लिंक से ही आपको एप को डाउन्लोड करना है तभी आपको ओफ़र दिखेगा अधरवाइस नहीं दिखेगा और डाउनलोड करने के मेरा कोई यूजर अगर यहाँ पर विन करता है तो मेरी तरफ से एक् अब दूसरी टीम में मैंने क्या कर रहा है वो दिखा दो क्लासन दिनेश कार्थिक सेब विराट फ्रेविस वावडु प्लिसेश सेब यहां पर क्या करा है मैंने रजर पाटिदार को ड्रॉप कर दिया और मकराम को ड्रॉप कर दिया इस टीम मैं यहां पर मैंने चार ओल्राउंडर रखे चारों एसा रहेचके अभीशेक शर्मा है ड्रॉप कर देना है यहां पर Cameron Green और Will Jacks यह दोनों को गईज आज के मैच में पक्का लेकर आएगा Cameron Green और Will Jacks Cameron Green और Will Jacks दोनों काफी बैटर पिक हो सकते हैं आज के मैच के लिए तो आप डेफिनेटली रख लेना अपनी टीम में Will Jacks और Cameron Green इन दोनों को आपको रखना है तो आप मेकराम या रजट पार्टिदार में से ड्रॉप करके उन दोनों को रख सकते हैं ग्रीन और Will Jacks देफिनेटली रख सकते हैं कप्तान वाइस कप्तान के लिए आज के मैच में जो चोईस है वो है विराट कोली एंदेच क्लासन और ट्रैविस हैड और अभीशेक शर्मा अब मैं फाइनली इन चारों में से किसको बनाऊंगा वो मैं आपको लाइव इस्ट्रीमिंग में बत आने वाला है आंसर आप कमेंट सेक्शन में देना अंसर देते समय लिखना है एसारेच वर्सेज आर्च वर्सेज आर्च वर्सेज आर्च बी आइप पेडिक्शन डिटेल प्रिव्यू गाइद हैं खतम होता है और वीडियो फुल इनफॉरमेटिव ता एजूकेशन परप कर भाड़ का